जानेंगे दोस्तों आज अपने राजस्थान में किन किन जिलों में भारी बारिश की संभावना है। भारतीय मौसम विभाग और rajasthan mausam vibhag द्वारा आज की जो स्थिति बताई गई है वो पूरी तरह सत्य साबित हुई है। अधिकांश जिलों में गहरे काले बादल पहुंच चुके हैं। हालांकि मैं मानता हूं हवा चलने की वजह से दोस्तों बारिश नहीं हो पा रही है, लेकिन फिर भी कई जिलों में रिमझिम तो कई जिलों में भारी बारिश शुरू हो चुकी है। आज पूरे राजस्थान में भारतीय मौसम विभाग के द्वारा भारी बारिश की संभावना है। आपके यहाँ मौसम कैसा है कमेंट कर कर ज़रूर बताएं ताकि आपके ज़िले के लोगों को पता चले कि आपके ज़िले के कौन से गांव और तहसील में भारी बारिश हो रही है। दोस्तों मैं बता देता हूँ, कमेंट कर कर कुछ लोगों ने पहले बताया था डूंगरपुर और बांसवाड़ा में काफ़ी तेज़ बारिश हो रही है और बांसवाड़ा में दोस्तों बाढ़ जैसे हालात बन चुके हैं। तो जैसे कि भारतीय मौसम विभाग द्वारा पूरे राजस्थान में भारी बारिश की चेतावनी दी है, वो स्थिति हम से हम आपको अवगत ज़रूर कराते हैं। लेकिन दोस्तों आपको बता देता हूं, इस चैनल पर केवल और केवल भारतीय मौसम विभाग और rajasthan mausam vibhag के अनुसार दी गई सटीक जानकारी आपको मिलेगी। आइए जान लेते हैं वो पूरी खबर भी विस्तार से जिले वाइज डिटेल के साथ।
दोस्तों यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलना, ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। साथ में वीडियो को कर दीजिए लाइक।
दोस्तों इंडिया मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट यानी कि भारतीय मौसम विभाग द्वारा आज की जो स्थिति बताई गई है राजस्थान की, वो बेहद ही खतरनाक स्थिति है, आप देख रहे हैं। दोस्तों इस समय अपने पूरे राजस्थान में अगर बात करें पश्चिमी राजस्थान की तो उसमें तो ऑरेंज अलर्ट है और पूर्वी राजस्थान में रेड अलर्ट है। और दोस्तों पूर्वी राजस्थान की जो स्थिति आप देख रहे हैं वो यहाँ पर यानी कि सीकर और झुंझुनू भी इसी में सम्मिलित है। और साथ में दोस्तों ये जो उदयपुर से उदयपुर तक का जो क्षेत्र है वो दोस्तों रेड अलर्ट में आ रहा है। इसके अलावा पश्चिमी राजस्थान में भी गहरे काले बादल पहुंच चुके हैं। दोस्तों जिन जिलों में अभी बादल नहीं पहुंचे हैं गहरे बादल, वो दोपहर बाद वहां पर पहुंचने की पूरी पूरी उम्मीद है। यदि दोस्तों दोपहर बाद भारतीय मौसम विभाग द्वारा कोई भी अपडेटेड न्यूज़ होता है, इसमें भी परिवर्तन किया जाता है स्थिति में, तो हम आपको तुरंत सूचित करेंगे। लेकिन इस समय स्थिति बेहद ही खतरनाक बनी हुई है अपने राजस्थान की, जैसा कि आप देख ही रहे हैं रेड अलर्ट है जो कि बेहद खतरनाक है। गहरे कादल बादल जो सो तेज गर्जना के साथ भारी बारिश कर सकते हैं। हालांकि जहां पर या जिस क्षेत्र पर जिस गांव में हवा चल रही है दोस्तों, उस गांव में बारिश की अनुमति मैं नहीं कह सकता, क्योंकि वहां पर कहा जाता है कि बारिश चलने की सॉरी हवा चलने की वजह से या वायु चलने की वजह से बादल हैं जो अपना अस्तित्व खो देते हैं, बारिश की संभावना बहुत ही कम होती है। इसमें दोस्तों भारतीय मौसम विभाग का और न्यूज़ देने वाले का कोई भी दोष नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपके ज़िले में बारिश नहीं हो सकती। हो सकता है उसी क्षेत्र में हवा चल रही हो लेकिन अन्य क्षेत्र में हवा शांत हो तो वहाँ पर तेज़ बारिश हो सकती है। बादल फटने की अब पूरी पूरी उम्मीद बनी हुई है दोस्तों राजस्थान में।
अब आप देखिए दोस्तों स्थिति जैसा बनी है, मैंने आपको बताया था ये जो क्षेत्र है, ये वाला क्षेत्र, ये वाला क्षेत्र, ठीक है, ये वाला क्षेत्र है, भारतीय मौसम विभाग ने रेड अलर्ट में रखा है। इसका मतलब इन जिलों में से किसी न किसी ज़िले में भारी बारिश और तेज़ बारिश हो सकती है, बादल फट सकता है। जिसमें बांसवाड़ा तो दोस्तों इस समय बांसवाड़ा में तो कह सकते हैं अपन जयपुर जैसी स्थिति बन गई है, यानी कि भारी बारिश हो रही है। इधर डूंगरपुर, प्रतापगढ़, उदयपुर और दोस्तों यानी कि सिरोही का कुछ हिस्सा ही सम्मिलित है, पूरा नहीं है दोस्तों। राजसमंद, इसके अलावा भीलवाड़ा, अजमेर का आधा हिस्सा इसमें सम्मिलित है। सीकर, सीकर, झुंझुनू, अलवर, जयपुर, दौसा, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, टोंक, इसके अलावा बूंदी, चित्तौड़गढ़, कोटा, बारा, झालावाड़, इन जिलों में दोस्तों भारी बारिश की संभावना है। अब डिपेंड करता है कि जो मानसून है, जो बादल है, किस ज़िले की ओर ज़्यादा अग्रसर होते हैं। इसके अलावा दोस्तों मध्यम से लेकर तेज़ बारिश की संभावना इन जिलों में तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था, इन जिलों में तो खतरनाक बारिश की संभावना बताई गई है, लेकिन मध्यम से और तेज़ बारिश की संभावना अपने पश्चिमी राजस्थान में बनी हुई है, जिसमें मुख्यतः जो जिले सम्मिलित हैं उनके बारे में हम आपको बताते हैं। इन जिलों में दोस्तों मुख्यतः जैसलमेर, बाड़मेर, जालौर, सिरोही, पाली, जोधपुर, बीकानेर, नागौर, चूरू, हनुमानगढ़, श्रीनगर, ये दोस्तों ऐसे ज़िले हैं जिनमें मध्यम से लेकर हल्की बारिश की संभावना है। यदि दोस्तों आपके ज़िले में या आपके क्षेत्र में हवा चल रही है तो इसका मतलब ये नहीं है दोस्तों कि आपके वहाँ बादल नहीं आए थे बरसने के लिए, बरसने के लिए बादल आए थे, लेकिन क्या करें, वो जो हवा है उन्होंने उसको शुष्क बना दिया, इसकी वजह से दोस्तों वो अन्य क्षेत्र पर बरसते हैं। तो यही है दोस्तों पूरी तरह मौसम की एकदम सटीक जानकारी, जो कि आज आपको बेहद ही सटीक और उचित तरीके से समझाने की कोशिश की गई है। धन्यवाद।